वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services. दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कंप्यूटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये सेकंड नंबर का पार्ट है, ये सीरीज स्टार्ट की है। वीडियो की एग्जाम और VDO RE EXAM जो आपका अभी ही जून में एग्जाम है उसके लिए सीरीज इंपॉर्टेंट रहेगी, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखें। सेकंड नंबर का पार्ट है, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी आ चुका है तो आप उसको जाकर देख लें, चैनल पर आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट बना दी गई है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? तो ये होती है बिट। कंप्यूटर मेमोरी की बात हो रही है, कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या है? बिट होती है। ये चीज़ याद रखें, बिट, बाइट और ये आपने पढ़ा है सारा कुछ कि कितने फिर गीगाबाइट में, मेगाबाइट, किलोबाइट, ऐसे पूरा हमने ये लास्ट वीडियो में इससे संबंधित और सारे प्रश्न जो है वो सॉल्व कर चुके हैं। किलोबाइट होता है, फिर मेगाबाइट होता है आपका, फिर गीगाबाइट होता है और फिर टेराबाइट होता है। ठीक है, तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि मेगाबाइट, तो ये सब दस सौ चौबीस का आंकड़ा रहता है, दस सौ चौबीस, दस सौ चौबीस लगाते जाएं और ये इजक्वल टू हो जाएगा, जैसे कि एक मेगाबाइट इजक्वल टू दस सौ चौबीस किलोबाइट होता है। ठीक है, ऐसे ही एक किलोबाइट इजक्वल टू दस सौ चौबीस बाइट होता है। ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट डिवाइस है? ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस कौन-कौन से होते हैं। तो आपका सर्वर है, प्रिंटर है, मॉनिटर है, ये सब तो आपके आउटपुट डिवाइसेज हैं, आप इन पर आउटपुट लेते हैं। ठीक है, मॉनिटर पर आपको आपका आउटपुट मिलता है, प्रिंटर से भी आप क्या हार्ड कॉपी निकालते हैं, आउटपुट मिलता है। लेकिन कीबोर्ड से आप क्या करते हैं, कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देते हैं, इनपुट देते हैं अपना। तो कीबोर्ड क्या है, इनपुट डिवाइस आपकी हो जाएगी, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। ऐसे ही प्रिंटर और स्कैनर में कंफ्यूज नहीं होना है, प्रिंटर आपकी आउटपुट डिवाइस है, लेकिन अगर आपसे स्कैनर पूछा जाए तो वो आपकी इनपुट डिवाइस हो जाएगी, क्योंकि स्कैनर से आप क्या करते हैं, स्कैन करते हैं, इनपुट देते हैं कंप्यूटर को। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत में कंप्यूटर का प्रथम प्रयोग कब किया गया था? तो सबसे पहले ये प्रयोग किया गया था, यहाँ पर भारत की बात हो रही है, उन्नीस सौ छियासी में। सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियासी का दिन था जब बेंगलुरु के प्रधान डाकघर में कंप्यूटर का पहली बार प्रयोग भारत में किया गया था। भारत का अगर आपसे पूछें कि प्रथम पूर्ण कंप्यूटर कंप्यूटरीकृत डाकघर कौन सा था, तो वो आपका न्यू दिल्ली हो जाएगा, नई दिल्ली का डाकघर था पूर्ण कंप्यूटरीकृत, कंप्यूटराइज्ड डाकघर सबसे पहला भारत का कौन सा था, न्यू दिल्ली का था। और भारत में सबसे पहले कंप्यूटर का प्रयोग नाइनटीन एटी सिक्स में हमने किया था, सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियासी को। कहाँ पर? बेंगलुरु के डाकघर में। क्लियर है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है? तो ये हम पूरा जो हमारी डिटेल वाली सीरीज़ चल रही है उसमें हम सारा कुछ पढ़ चुके हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, सारे कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह पढ़ चुके हैं उसमें। तो इसमें से विंडोज़ और एंड्रॉयड ये ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि ओएस के एग्जाम्पल हैं। M S Word, Play Store, Photoshop ये आपके और दिए गए हैं, ठीक है, लेकिन इसमें से विंडोज़ और एंड्रॉयड जो है वो आपके ओएस कहलाते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम है। यहाँ पर दिया गया है, अगर आप हमारे कोई पेड बैचेज या फिर पेड ग्रुप लेना चाहते हैं किसी भी एग्जाम के लिए तो आप इन नंबर्स पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। वीडियो के एग्जाम के लिए ऑलरेडी हमारा बैच स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर आपको practice quiz, test series, study material बिल्कुल अपडेटेड लेटेस्ट पैटर्न के अनुसार मिलेगी। अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो इन नंबर्स पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अगला प्रश्न है, क्लाउड कंप्यूटिंग का उदाहरण इनमें से कौन सा है? क्लाउडेड कंप्यूटिंग, जहाँ पर आप क्लाउड में अपना डेटा रख सकते हैं, तो ये इसका एग्जाम्पल आप सबसे ये आराम से बन जाएगा गूगल ड्राइव। आपके सबके एंड्रॉयड फ़ोन में गूगल ड्राइव होती है, ठीक है, गूगल ड्राइव में आप अपना डेटा सेव करके रखते हैं और वो आपका क्लाउड में सेव होता है। इससे आपकी कंप्यूटर की मेमोरी इफेक्टेड नहीं होती, मेमोरी की बचत भी हो जाती है और आपका डेटा क्लाउड में भी रहता है। फ्री में आप पंद्रह जी बी तक का डेटा आराम से इसमें रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, जी यू आई का पूरा नाम क्या है? तो ये फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, एक ना एक फुल फॉर्म जरूर पूछा जाएगा। काफ़ी सारे तो हम इसमें कवर कर ही ले रहे हैं, लेकिन जो आपकी डिटेल वाली सीरीज चल रही है उसमें आप ज़रूर देख लें। उसमें हमने पूरी लिस्ट बनाई हुई है, आपको एक एक करके सारा बताया था कि ये वाला आपका फुल फॉर्म है, ये चीज़ याद कर लें। तो उसमें बीच बीच में सारे फुल फॉर्म लगभग आ चुके हैं, तो उनको ज़रूर याद कर लें। यहाँ पर जी यू आई का फुल फॉर्म पूछा गया, इसका फुल फॉर्म होता है graphical user interface, graphical user interface, option B सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर का मुख्य काम क्या है? कंप्यूटर का मुख्य कार्य क्या है? कई सारे कार्य होते हैं कंप्यूटर के, अब इंपॉर्टेंट कार्य क्या होता है? तो कंप्यूटर का बेसिक सिस्टम आप जो जानते हैं, कंप्यूटर किस लिए यूज़ करते हैं, आप कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देते हैं, इंस्ट्रक्शन की प्रोसेसिंग होती है सीपीयू के द्वारा, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो कहलाता है कंप्यूटर का मस्तिष्क, हमारे इनपुट को प्रोसेस करता है और फिर हमें आउटपुट दे देता है। तो ये कंप्यूटर की कार्य प्रणाली है, ठीक है ना, कंप्यूटर का काम है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी में आपको यही चीज़ दिख रही है कि कंप्यूटर में इनपुट है, प्रोसेसिंग है, फिर आपको आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। तो आप देखते हैं कि आपने कंप्यूटर को डेटा दिया, डेटा को वो प्रोसेस करके आपको वो क्या कर देता है, आउटपुट दे देता है। आपको जो चाहिए, आप जो मांग रहे हैं वो आपको आउटपुट के रूप में मिल जाएगा, ठीक है, इंस्ट्रक्शन के अनुसार ही काम करता है। तो ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, एम एस वर्ड किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? अब सॉफ्टवेयर भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपका होता है, ठीक है। आपके सॉफ्टवेयर दो प्रकार के होते हैं, एक तो आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर भी होता है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर भी होता है। तो आपको जो एम एस वर्ड है, एम एस वर्ड आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, इसके बारे में भी हम पूरा पढ़ चुके हैं।
तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें जो हैं आपको जिसमें एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हो गई आपकी, ठीक है, आपके जो वो होते हैं सर्च इंजन, उनके एग्जाम्पल हो गए, आपके वायरस के एग्जाम्पल हो गए। तो इनको आप अलग अलग से बनाकर आपको बीच बीच में मिले ही होंगे, आपने जब डिटेल वाला वीडियो पढ़ा है तो उसमें अलग से आप बनाकर प्रिपेयर करते जाएं और उनको याद करते जाएं। ये चीज़ें एग्जाम में क्योंकि पूछी जाती हैं, ये ऐसे आपसे पूछ लेंगे निम्नलिखित में से कौन सा वायरस नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस है, कौन सा इनपुट डिवाइस है, ठीक है, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे। और आपको ये टेलीग्राम पर भी शेयर कर देंगे, इसकी जो लिस्ट होगी इसका पूरा वो करके आपको शेयर कर दिया जाएगा। आपके एग्ज़ाम के मतलब आपके कुछ दिन पहले ही आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो टेलीग्राम से आप अपडेटेड रहें, टेलीग्राम से आप जुड़े रहें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रहेगा, अगर आपने नोट्स नहीं बनाए हैं तो भी आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है, क्योंकि एक जगह मैं ऐसी कोशिश कर रही हूँ कि आपके लिए प्रिपेयर करती जाऊँ और सारी चीज़ें आपको मिल जाएँ आराम से। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। अब यहाँ नहीं वाला पूछ लिया तो एम एस वर्ड है, आपने देख ही लिया, एम एस पावर पॉइंट भी है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है, और लिनक्स जो है ये आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है पूरे प्रोग्राम को मशीन भाषा में कौन परिवर्तित करता है। तो आपके जो प्रोग्राम होता है वो मशीन भाषा में परिवर्तित किया जाता है, कंपाइलर का यूज़ करते हैं आप, असेंबलर का यूज़ करते हैं, लेकिन पूरे प्रोग्राम को एक बार में मशीन भाषा में चेंज करने का काम किसका होता है, कंपाइलर का होता है। कंपाइलर कर देता है, एक बार में पूरा चेंज कर देता है। और असेंबलर आपका क्या होता है, वो एक एक करके चेंज करता है, एक एक लाइन को चेंज करता है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। पीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? पीसी का फुल फॉर्म होता है पर्सनल कंप्यूटर। पर्सनल कंप्यूटर इसको कहा जाता है, व्यक्तिगत कंप्यूटर। अगला प्रश्न है कंप्यूटर में फाइल को कॉपी करने का शॉर्टकट की क्या होती है। तो ये शॉर्टकट की आपको सारी याद कर लेनी है, ठीक है। शॉर्टकट की एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। अब यहाँ पूछा गया है फाइल को कॉपी करने के लिए, तो फाइल को कॉपी करने, कॉपी किससे बनता है, सी से बनता है, तो C for copy, control plus C, इससे आप क्या कर सकते हैं, फाइल को कॉपी कर सकते हैं, शॉर्टकट की है। अगला प्रश्न है कंप्यूटर में फाइल को कट करने की शॉर्टकट की क्या होती है, तो कंट्रोल प्लस एक्स होती है। फाइल को कट करना, ऐसे आप क्रॉस से याद कर लीजिए, फाइल को कट करना कंट्रोल प्लस एक्स। कंप्यूटर को शट डाउन करने की शॉर्टकट की क्या है, शॉर्टकट की क्या है, तो ये होती है alt plus F four. Alt plus F four आपकी कंप्यूटर को शट डाउन करने की की है, ठीक है। ये कुछ हमारी अलग से मॉडिफायर की होती हैं, कंट्रोल अल्ट शिफ्ट, इनका यूज़ करके हम कुछ शॉर्टकट, इनका इनका यूज़ प्लस कुछ कुछ और कीज़ का यूज़ करके शॉर्टकट की बन जाती हैं, जो कुछ स्पेशल काम करने के लिए यूज़ की जाती हैं।
अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में किसी फाइल को प्रिंट करवाने की शॉर्टकट की क्या है? तो कंट्रोल के साथ आप पी अगर प्रेस करेंगे तो किसी फाइल को प्रिंट करवाने के लिए आप जो है ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं, या फिर आपका ऑप्शन खुल जाता है, आप किसी फाइल को प्रिंट कर सकते हैं। कंप्यूटर के फाइल सेक्शन में जाने की शॉर्टकट की क्या होती है? अगर आपको फाइल सेक्शन में जाना है तो आप स्टार्ट के साथ ई दबाएंगे तो आप फाइल सेक्शन में पहुंच जाएंगे। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में पासवर्ड सुरक्षा करता है। आप पासवर्ड का यूज़ किस लिए करेंगे? ताकि आपके कंप्यूटर को कोई और यूज़ ना कर पाए। आप मोबाइल फ़ोन में भी पासवर्ड लगाते हैं ताकि कोई और आपके जो कंप्यूटर, आपका फ़ोन है उसको ना छू पाए, उसके जो भी एप्लीकेशन है उसको ना यूज़ कर पाए। तो किसी भी तंत्र के अनधिकृत अभिगमन से, मतलब इसका तात्पर्य यही है कोई और यूज़ ना कर पाए, किसी और का उसमें अभिगमन ना हो पाए, कोई और उसको एक्सेस ना कर पाए, ये इसका तात्पर्य है। ठीक है, काफ़ी सारी हिंदी लिखी हुई है, आप आसान भाषा में समझें ताकि कोई और उसको ना छू पाए और उसका गलत यूज़ ना कर पाए। इसलिए पासवर्ड सुरक्षा करता है किसी भी और चीज़ के जो अनधिकृत अभिगमन है उससे। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है। तो कंप्यूटर क्या करता है? कंप्यूटर डेटा को प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन में चेंज कर देता है। डेटा को आप, आपने ये स्टार्टिंग में ही पढ़ा है, पहले वीडियो में ही पढ़ा था कि कंप्यूटर का काम क्या है, डेटा को प्रोसेस करता है, प्रोसेस को फिर इंफॉर्मेशन में चेंज करके हमें आउटपुट दे देता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया गया था, तो किसके द्वारा किया गया था? सीआरसी के द्वारा किया गया था विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर। सीआरसी एक कंपनी है, इसका फुल फॉर्म होता है Cray research company, Cray research company इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। ठीक है, इसने विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर बनाया था क्रे नाम से, क्रे के वन एस, ये पहला सुपर कंप्यूटर था, इसके द्वारा बनाया गया था क्रे रिसर्च कंपनी के द्वारा। ठीक है, यहाँ ऑप्शन में आपको आईबीएम दिया गया, अमेरिका की कंपनी है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन इसका फुल फॉर्म है, एग्जाम में पूछ भी चुके हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर सीडैक दिया गया, ये पुणे की कंपनी है और ये परम सीरीज़ के सुपर कंप्यूटर बनाती है। कई सारे परम आठ हज़ार, परम दस हज़ार आपने सुने होंगे। परम सीरीज़ जो है सीडैक पुणे के द्वारा ही बनाई जाती है। सीडैक कहाँ की है? पुणे की है, याद रखिए, भारत की कंपनी है। अगला है, संसार का पहला गणक यंत्र कौन सा था? तो ये अबेकस था, ऑप्शन ही सही उत्तर हो जाएगा। अबेकस संसार का पहला गणक यंत्र था। ठीक है, यहाँ पर आपको गणक यंत्र दिया गया है। पिछले वीडियो में आपने पढ़ा था कि कंप्यूटर का अर्थ क्या होता है? संगणक। कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहते हैं? संगणक कहा जाता है, संगणक। और कंप्यूटर ग्रीक भाषा के कंप्यूट शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है गणना करना, और इसको हिंदी में संगणक कहते हैं। तो ये चीज़ भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व किया। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखेंगे और इसमें हम काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर कर लेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी आपकी डिटेल सीरीज़ चली रही है, आप उसको भी अपना अपने हिसाब से कवर करते जाएं। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो वो भी देख लें। उसका कुछ पार्ट बचा हुआ है तो आपका दो से तीन पार्ट और आएंगे, उसमें आपका कंप्लीट हो जाएगा और ये हम फिर प्रैक्टिस के रूप में एमसीक्यू सॉल्व करते जाएंगे, तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा इससे और सारे प्रश्न भी कवर हो जाएंगे जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं वीडियो के एग्जाम में।
ठीक है, तो आई होप आपको अच्छी लग रही होगी जानकारी। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक कर दे, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। और इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर ले। वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन जो है शेयर कर करते जाएंगे, काफ़ी सारी आपको चीज़ें भी देखने को मिलेंगी एग्जाम के टाइम पर, तो वो आप जरूर अभी से ज्वाइन करके रख लें। इसके अलावा अगर आप study for civil services की कोई भी पेड बैचेस लेना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.